Hi everyone, welcome back to my channel. दोस्तों, आज मैं कंपेयर करने वाली हूँ good vibes के सबसे अच्छे दो सीरम को। एक है good vibes का skin glow vitamin C and B three serum और दूसरा है good vibes का rose hip serum. दोनों ही सीरम हमारे स्किन पर बहुत ही अच्छे रिजल्ट देते हैं। तो आज हम देखेंगे कि किन स्किन प्रॉब्लम के लिए कौन सा सीरम अच्छा है, हमें अपनी स्किन टाइप के अनुसार किस सीरम का प्रयोग करना है, साथ ही साथ मानसून सीजन, समर सीजन या विंटर सीजन, किस सीजन में किस सीरम का प्रयोग करना चाहिए। चलिए शुरू करते हैं। तो पहले बात करते हैं इन दोनों ही सीरम के पैकेजिंग की। ये है दोनों सीरम, एक है good vibes का vitamin C and B three serum और एक है good vibes का rose hip serum. तो सबसे पहले बात करते हैं vitamin C and B three serum की। तो ये है good vibes का skin glow face serum vitamin C and B three, no parabens no silicone. इसकी प्राइस है दो सौ पचास रुपये और यह हमें मिला है दस एम एल। अब हम देखते हैं rose hip serum को। तो ये है rose hip serum की पैकेजिंग। ये है good vibes का rose hip radiant glow face serum. ये है नो पैराबेंस नो सल्फेट। इसके प्राइस है दो सौ चालीस रुपये और यह भी हमें मिला है दस एम एल। यदि हम बात करें कि इन दोनों के how to use में क्या लिखा है, तो जितने भी सीरम रहते हैं good vibes के, उनके how to use एक से ही लिखे होते हैं, तो हम किसी का भी रीड कर लेते हैं। How to use में लिखा है apply two three drop of the face serum all over a clean face, gently massage on to the skin with your finger tips until fully absorbed. यानी कि आपको टू से थ्री ड्रॉप अपने चेहरे पर डालना है, उसके बाद आपको अपने फिंगर टिप से मसाज करनी है जब तक ये आपके स्किन पर एब्जॉर्ब नहीं हो पाता। इसके how to use में इतना ही लिखा हुआ है। बात करें यदि इनके टेक्सचर की, तो इन दोनों के सीरम के टेक्सचर अलग अलग है। जो vitamin C and B three serum है, यह एक वाटर बेस्ड सीरम है, इसलिए यह सीरम बहुत ही ज़्यादा हल्का है, एकदम लाइट वेट है, बिल्कुल भी ऑयली नहीं है, बिल्कुल भी चिकना नहीं है। यदि हम बात करें rose hip serum की, तो यह जो है वह एक ऑयल बेस्ड सीरम है, इसलिए यह थोड़ा सा थिक है, हमारे चेहरे पर जल्दी एब्जॉर्ब नहीं होता, साथ ही साथ यह ऑयली सीरम है। तो यह जो vitamin C and B three serum है, यह एक वाटर बेस्ड सीरम है और जो यह rose hip serum है वह एक ऑयल बेस्ड सीरम है। तो अब मैं इन दोनों के टेक्सचर को आपको हाथ में लगाकर बताती हूँ। तो सबसे पहले मैं लेती हूँ rose hip serum को, जो है वह rose hip serum है। तो सबसे पहले मैं इसको फैलाती हूँ। अब ये है vitamin C and B three serum. इन दोनों के टेक्सचर में बहुत ही ज़्यादा अंतर है। ये बिल्कुल ऑयल जैसा है, यह बिल्कुल वाटर जैसा है। यह स्किन पर बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब नहीं होता है। ये देखिए कितनी जल्दी से हमारी स्किन पर एब्जॉर्ब होना स्टार्ट भी हो गया है, जबकि मैंने इसको फैलाया भी नहीं है। तो यह जो सीरम है यह हल्का सा थिक है और यह बहुत ही ज़्यादा लाइट वेट है। यानी कि इन दोनों के टेक्सचर में बहुत ही फर्क है। एक पूरी तरीके से ऑयल बेस्ड सीरम है, बहुत ही ज़्यादा गाढ़ा है, और दूसरा है water based serum vitamin C and B three serum, और ये बहुत ही ज़्यादा हल्का है। तो दोनों ही के सीरम के टेक्सचर बिल्कुल ही अलग है। बात करते हैं कि किन स्किन प्रॉब्लम के लिए कौन सा सीरम अच्छा है। तो यदि आपके चेहरे पर दाग धब्बे हैं, मुहासों के निशान है, ब्लेमिशिंग है, साथ ही साथ आप एक ऐसा सीरम चाहते हैं जिसमें एंटी एजिंग भी हो, तो आप vitamin C and B three serum का प्रयोग कीजिए। जो vitamin C and B three रहते हैं वह दाग धब्बों को कम करते हैं, ब्लेमिशिंग को हटाते हैं, साथ ही साथ इस vitamin C में एंटी एजिंग वाले गुण भी रहते हैं। इसलिए यह सीरम इन स्किन प्रॉब्लम के लिए बहुत ही अच्छा कवर करता है, बहुत ही अच्छे रिजल्ट देता है। लेकिन वहीं पर यदि आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे नहीं है, ब्लेमिशिंग की समस्या नहीं है, आपको एक ऐसा सीरम चाहिए जो आपकी स्किन को ब्राइट करे, सॉफ्ट बनाए, अच्छे से मॉइस्चराइज करे, हाइड्रेट करे, साथ ही साथ आपकी स्किन को ब्राइट करे। तब आपको rose hip serum का प्रयोग करना है, क्योंकि जो rose hip रहता है वह आपकी स्किन को ब्राइट करने का काम करता है, बहुत अच्छे से मॉइस्चराइज करता है, सॉफ्ट बनाता है। तो यदि आपके चेहरे पर दाग धब्बे और दूसरी प्रॉब्लम है तब आप vitamin C and B three serum का प्रयोग कीजिए। लेकिन यदि आपके चेहरे पर बहुत ज़्यादा दाग धब्बे नहीं है, आपको अपने स्किन पर ग्लो चाहिए, ब्राइटनेस चाहिए, तब आप rose hip serum का प्रयोग कीजिए। यदि हम बात करें कि किस स्किन टाइप के लिए कौन सा सीरम अच्छा है, तो मैंने लगभग लगभग दो महीने vitamin C and B three serum का प्रयोग किया है और rose hip serum का तो मैंने बहुत ज़्यादा प्रयोग किया है, बहुत टाइम तक प्रयोग किया है। तो यदि हम बात करें vitamin C and B three serum की, तो यह एक वाटर बेस्ड सीरम है, बहुत ज़्यादा हल्का है, बहुत ही जल्दी स्किन पर एब्जॉर्ब हो जाता है, एकदम वाटर के जैसा है, हमारी स्किन को बिल्कुल भी ऑयली नहीं बनाता है। यदि आपकी ऑयली स्किन है, नॉर्मल टू ऑयली स्किन है या फिर वो आपकी सेंसिटिव स्किन, आप vitamin C and B three serum का आराम से प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि इससे पिंपल्स आने के चांसेस बहुत ही ज़्यादा कम हो जाते हैं। वहीं पर यदि हम rose hip serum की बात करें तो यह जो है वह एक ऑयल बेस्ड सीरम है, थोड़ा सा गाढ़ा है, थोड़ा सा स्किन पर एब्जॉर्ब होने में टाइम लेता है, हमारे चेहरे को थोड़ा सा ऑयली बना देता है। इसलिए यदि आपकी ड्राई स्किन है या फिर आपकी नॉर्मल टू ड्राई स्किन है तब आप इसका प्रयोग कीजिए, क्योंकि यह आपके चेहरे को, आपकी स्किन को बहुत ही अच्छे से मॉइस्चराइज कर देता है, बिल्कुल भी ड्राइनेस को खत्म कर देता है, साथ ही साथ एक अच्छा ग्लो भी देता है। तो यदि आपकी ड्राई स्किन है तब आप rose hip serum का प्रयोग कीजिए। यदि आपकी ऑयली और सेंसिटिव स्किन है vitamin C and B three serum का प्रयोग कीजिए। लास्ट में यदि हम बात करें कि किस मौसम के लिए कौन सा सीरम अच्छा है, तो जो rose hip serum है वह विंटर सीजन के लिए बहुत ही अच्छा है, बहुत ही अच्छे से आपकी स्किन को मॉइस्चराइज कर देता है, ड्राइनेस को बिल्कुल खत्म कर देता है। यदि आपकी ऑयली स्किन है, आपकी नॉर्मल स्किन है, ड्राई स्किन वालों के लिए तो बहुत ही अच्छा है, लेकिन यदि आपकी ऑयली स्किन है तब भी आप विंटर में इस सीरम का आराम से प्रयोग कर सकती हैं, क्योंकि यह ड्राइनेस को बिल्कुल खत्म कर देता है। तो यदि आपकी स्किन हल्की सी ड्राई हो जाती है विंटर में, तब सारे स्किन टाइप के लोग विंटर सीजन में rose hip serum का प्रयोग कर सकते हैं। वहीं पर vitamin C and B three serum monsoon season के लिए और समर सीजन के लिए बहुत ही अच्छा है, क्योंकि चिपचिपी गर्मी होती है, पसीना आता है, ऐसे में rose hip serum से बहुत ही ज़्यादा पसीना आता है। मैंने खुद इसको यूज़ किया है। जो rose hip serum है वह दिन में तो आप बिल्कुल भी प्रयोग नहीं कर सकते गर्मियों में, मानसून सीजन में, क्योंकि पसीना बहुत ही ज़्यादा आता है। तो उसमें आप vitamin C and B three serum का प्रयोग कीजिए। ड्राई स्किन वाले भी मानसून सीजन में या चिपचिपी गर्मी वाले मौसम में vitamin C and B three serum का प्रयोग कर सकते हैं, क्योंकि यह चेहरे पर बहुत ही जल्दी एब्जॉर्ब हो जाता है। इसको लगाने के बाद बिल्कुल भी पसीना नहीं आता है। तो यदि आपकी ड्राई स्किन है, ऑयली स्किन है या नॉर्मल स्किन है, यदि सीजन चल रहा है चिपचिपी गर्मी का, तब आप vitamin C and B three serum का प्रयोग कीजिए। लेकिन जब विंटर आ जाए तब आप rose hip serum का प्रयोग कीजिए। इस तरह आप अपनी स्किन टाइप के अनुसार, मौसम के अनुसार, साथ ही साथ अपनी स्किन प्रॉब्लम के अनुसार अच्छे सीरम का प्रयोग कर सकते हैं। तो ये है दोनों सीरम, दोनों ही सीरम बहुत ही अच्छे हैं, बहुत अच्छे रिजल्ट देते हैं, आपकी स्किन को ग्लोइंग बनाते हैं। लेकिन बस आपको स्किन प्रॉब्लम के अनुसार और अपने स्किन टाइप के अनुसार इन दोनों का चुनाव करना है। यदि आपको यह सीरम खरीदना है तो भले ही इसमें दो सौ चालीस रुपये, दो सौ पचास रुपये प्राइस इसके लिखे हुए हैं, लेकिन पर्पल पर ये आपको एक सौ पचहत्तर, एक सौ अस्सी रुपये में आराम से मिल जाएंगे, क्योंकि ये good vibes के प्रोडक्ट है और good vibes में पर्पल में हमेशा ही ऑफर चलते हैं। तो यह था आज का वीडियो। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया होगा। वीडियो पसंद आने पर प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें और मेरे चैनल को प्लीज़ सब्सक्राइब करें। मिलते हैं अगले वीडियो में। Bye bye.